तो कैसे हो दोस्तों, मैं आशा करता हूँ शानदार तरीके से आप लोग अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे हो, अपनी सेहत, फैमिली और पढ़ाई का ध्यान काफी अच्छे से रख रहे हो। देखिए, आप लोगों ने एक बात हमेशा सुनी होगी कि हम लोग इस पृथ्वी पर आते हैं तो हमारे पास में एक लिमिटेड टाइम होता है। उस टाइम को कितने इफेक्टिवली हम लोग यूटिलाइज कर पा रहे हैं, यही डिसाइड करता है कि आने वाली जनरेशन आप लोगों को कैसे याद रखेगी और इस जिंदगी को आप लोग कैसे एंजॉय कर कर जाओगे। तो इसी के बारे में यहाँ पर बात बोली गई कि लिमिटेड टाइम है यहाँ पर इस अर्थ पर आप लोगों के पास में। आप लोग अगर कुछ स्टार्ट करना चाहते हैं तो हर एक दिन आप लोगों के लिए बेस्ट है कुछ भी स्टार्ट करने के लिए। ऐसा नहीं है कि एक तारीख आएगी तो ही स्टार्ट करेंगे, मंडे आएगा तो ही स्टार्ट स्टार्ट करेंगे, ये सारी चीजें यहाँ पर बिल्कुल गलत हैं। हर एक दिन आप लोगों के लिए एक सही अपॉर्चुनिटी लेकर आता है। कुछ भी स्टार्ट करना है तो एक बार अच्छे से सोचकर तुरंत उसको स्टार्ट कर दीजिए, उसको डिले मत कीजिए। यानी कि एनालिसिस पैरालिसिस में मत पड़िए कि चीजें सोचे जा रहे हैं पर लेकिन कर नहीं रहे हैं। आज की डेट में 80% से ज्यादा लोग ऐसे हैं जो एनालिसिस पैरालिसिस में रहते हैं। आज करेंगे, कल करेंगे, आज ये हो गया, परसों ये हो गया, दुनिया भर के एक्सक्यूज बनाते रहते हैं। तो उससे बाहर निकलिए, जो भी आप लोगों को करना है वो करना है तो उसको करना स्टार्ट कीजिए, तभी आप लोगों को उसके आगे चल के गलतियों का पता चलेगा। अगर स्टार्टिंग में आप लोग सोचते रहे गलती नहीं होनी चाहिए, नहीं, ऐसा नहीं होता है। काम को करना स्टार्ट कीजिए, फिर गलती होंगी उनको सुधारिएगा। तो इस तरीके से आप लोगों को आगे बढ़ना है। आज एक काफी शानदार आर्टिकल मैं आप लोगों के सामने डिस्कस करने वाला हूं। यहां पर आर्टिकल क्या, हालांकि मैंने बहुत सारी एक्स्ट्रा चीजें इसके अंदर ऐड की हैं, आर्टिकल में तो कम ही चीज थी। यहां पर आप लोगों को कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहने वाला है डिफेंस प्रोक्योरमेंट के बारे में, हमारी कंट्री में कैसे कैसे फ्यूचर में चीजों को लेकर चलना चाहिए उसके बारे में बात की जा रही है, कहां कहां से क्या क्या हम लोग खरीदते हैं, ऑल ओवर वर्ल्ड में सबसे ज्यादा कौन एक्सपोर्ट करता है डिफेंस के इक्विपमेंट, सबसे ज्यादा कौन खरीदता है और फिलहाल क्या पैटर्न चल रहा है, ये रिपोर्ट किसके द्वारा प्रस्तुत की जाती है, हमारी कंट्री में क्या कंडीशन चल रही है, आने वाले टाइम में क्या कंडीशन होनी चाहिए, कोविड नाइनटीन को ध्यान में रखते हुए क्या वो हम लोगों को चेंज लाने चाहिए। तो एक शानदार आर्टिकल आप लोग इसको बोल सकते हैं। इसके बहुत सारी चीजें आप लोगों को जानने को मिलने वाली है इस आर्टिकल के अंदर। आप लोगों को ये प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू में हर जगह फायदा पहुंचाने वाला है, तो आप लोगों को ये लेक्चर टकटकी लगाकर सुनना है। तो आइए आज का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। I am Veer, welcome to study lover family. सबसे पहले यहां पर मैं आप लोगों को बताता हूं एक पर्टिकुलर रिपोर्ट के बारे में। ये डायरेक्ट आप लोगों से क्वेश्चन कई बार पास्ट में पूछा जा चुका है और आगे भी फ्यूचर में क्वेश्चन आप लोगों से बन सकता है। ये बात की जा रही है सिपरी के बारे में। शॉर्ट फॉर्म में इसको सिपरी बोलते हैं, वैसे इसको बोलते हैं Stockholm International Peace Research Institute, यानी कि ये शांति के ऊपर रिसर्च करता है कि शांति कैसे रख सकते हैं। तो इसका मतलब ये हो गया कि ये यहां पर ये बताएगा कि जो चीजें शांति फैलाने से रोकते हैं उन चीजों को आप लोगों को रोकना है। तो ये जो इंस्टीट्यूट है ये स्वीडन में बेस है यहाँ पर, और बेसिकली कॉन्फ्लिक्ट इसी के साथ में आर्मामेंट्स, आर्म्स कंट्रोल और डिसआर्मामेंट, यानी कि जहां जहां पर भी एक तरीके से कॉन्फ्लिक्ट वाले जोन होते हैं, ये आप लोगों ने देखा होगा हथियारों की सप्लाई होती है। डिसआर्मामेंट का मतलब होता है कि उनको एक तरीके से आप लोग इनसे दूर रहिए और इनको खत्म कीजिए, जो भी आप लोग ये हथियार वगैरह यूज करते हैं। कई बार सुना होगा आप लोगों ने कि न्यूक्लियर वेपन जो है उनसे दूर रहिए और उनको डिस्ट्रॉय कर दीजिए, क्योंकि जिस तरीके से सेकेंड वर्ल्ड वॉर के टाइम पर न्यूक्लियर वेपन यूज किए गए थे अगर आज की डेट में यूज किए जाएंगे तो ये समझिए कि धरती जो है वो एक तरीके से जीवन इस पर समाप्त हो जाएगा। रीजन क्या है, इतने खतरनाक हथियार आज के डेट में बन चुके हैं। तो कहां कहां से क्या क्या खरीदा जाता है, कौन क्या खरीद रहा है, कौन क्या बेच रहा है, तो सारा जो डेटा तैयार किया जाता है वो यहां पर SIPRI के द्वारा तैयार किया जाता है। ये गवर्नमेंट ऑफ स्वीडन के द्वारा फाइंड की एक, ए, फाउंड की गई एक एजेंसी है। इसको उन्नीस सौ छियासठ में बनाया गया था। हेडक्वार्टर इसका स्टॉकहोम स्वीडन के अंदर आप लोगों को देखने को मिलेगा। सबसे इंपॉर्टेंट बात है, अभी बात करूंगा रिसेंटली, जो अभी रिसेंटली इसकी रिपोर्ट आई है उसके बारे में। तो उसके लिए आप लोग पहले यहां पर चलिए, ये पर्टिकुलर चार्ट आप लोग अच्छे से समझ पाएंगे। ये सारी बातें पहले क्यों बता रहा हूं, सारी बातें पहले इसलिए बता रहा हूं कि ग्लोबल में सबसे ज्यादा कौन इंपोर्ट करता है, कौन एक्सपोर्ट करता है और हमारी कंट्री कहां पर खड़ी हुई है। जब आप लोग ये समझ पाएंगे तो फिर आर्टिकल के अंदर आसानी से आप लोग घुस, घुस पाएंगे। सबसे पहले बात की जा रही है कि वर्ल्ड में सबसे ज्यादा जो इंपोर्ट करने वाली कंट्री है, इनके सबसे ज्यादा वेपन इंपोर्ट करती है, तो वो है सऊदी अरेबिया। पहले हमारी कंट्री हुआ करती थी, आज की डेट में सऊदी अरेबिया है। यह है सऊदी अरेबिया। अगर लोकेशन आप लोग देखना चाहते हैं अपनी कंट्री, तो पहले हमारी कंट्री हुआ करती थी, आज की डेट में सऊदी अरेबिया है जो वर्ल्ड में सबसे ज्यादा इंपोर्ट करती है, यानी कि वेपन खरीदती है। वेपन यानी कि एक तरीके से कोई भी इंस्ट्रूमेंट आप लोग बोल सकते हैं, बेसिकली डिफेंस पर्पज के लिए जो भी चीजें खरीदी जाती हैं उसके बारे में मैं आप लोगों से यहां पर बात कर रहा हूं। तो सबसे टॉप पर कौन है आज की लेटेस्ट रिपोर्ट के हिसाब से अगर देखेंगे, सऊदी अरेबिया है, दूसरे नंबर पर इंडिया, तीसरे पर इजिप्ट, चौथे पर ऑस्ट्रेलिया और पांचवें पर है चाइना। तो ये पांच कंट्री के नाम आप लोगों को याद रखने हैं। डायरेक्ट भी पूछा जा सकता है कौन सी कंट्री है, इसी के साथ में इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग ऑर्डर में भी आप लोगों से यहां पर क्वेश्चन बन सकता है। तो ये तो हो गई वो कंट्री जो सबसे ज्यादा इंपोर्ट करती है। अब नंबर आता है सबसे ज्यादा एक्सपोर्ट करने वाली पांच कंट्री कौन सी है जहां सबसे ज्यादा एक्सपोर्ट किया जाता है। तो इसमें सबसे टॉप पर कौन है, नंबर वन पर वो है यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका, यानी कि सबसे टॉप पर है यूएसए जो सबसे ज्यादा चीजों को बेचता है यहाँ पर। और आज से नहीं है यहाँ पर, ये वर्ल्ड वॉर सेकंड से यहाँ पर ये इस पोजीशन पर बरकरार हो गया, जब से यहाँ पर एक तरीके से आप लोग ये समझिए कि लोग लड़ रहे थे और ये उसमें अपना फायदा ढूंढ रहे थे, तो वो कंडीशन आप लोग बोल सकते हैं। दूसरे नंबर पर है यहां पर रसिया जो सबसे ज्यादा चीजें एक्सपोर्ट करते हैं, यानी कि दो वो कंट्री जो कोल्ड वॉर के ड्यूरेशन में एक दूसरे के सामने खड़ी हुई थी, आज के डेट में सबसे ज्यादा चीजें एक्सपोर्ट कर रही हैं, एक तरीके से सबसे बड़ी मार्केट है ये। अभी रिसेंटली यहां पर अगर रसिया और यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका के बारे में बात करें तो यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका 36% है और रसिया यहां पर 21% है। तीसरे नंबर पर अभी उभर कर सामने आए यहां पर फ्रांस, फ्रांस हो गए यहां पर 7.9%। चौथे नंबर पर आप लोगों को देखने को मिलेगा जर्मनी, 5.8% बेच रहा है सामान। और पांचवें नंबर पर है चाइना। तो चाइना भी यहां पर काफी लार्ज स्केल पर चीजों में आगे बढ़ा है। एक तरीके से आप लोग बोल सकते हैं कि वर्ल्ड में चाइना भी एक अच्छी जगह अपनी बना रहा है। हम लोग टॉप 2 में इंपोर्ट करने में है और चाइना टॉप 5 में एक्सपोर्ट करने में है। हम आज की डेट में अगर प्रेजेंट टाइम में बात करें तो लगभग 9% जो वर्ल्ड में चीजें एक्सपोर्ट की जा रही हैं, तो उनमें से 9 जो ऑल ओवर वर्ल्ड में चीजें एक्सपोर्ट की जा रही है तो उनमें से 9% जो है वो हमारी कंट्री अकेली खरीद रही है। तो ये काफी बड़ा आप लोग एक शेयर यहां पर इसका बोल सकते हैं। तो ये सबसे ज्यादा एक्सपोर्ट और इंपोर्ट करने वाली कंट्री होगी। और ये जो रिपोर्ट किसके द्वारा तैयार की जाती है, ये की, की जाती है यहां पर SIPRI के द्वारा। तो इसीलिए डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों से एग्जाम में बन सकता है, तो दोनों बात जो है आप लोगों के माइंड में बिल्कुल क्लियर होनी चाहिए। अब यहां पर कुछ और डेटा पॉइंट मैं आप लोगों को बताता हूं, ये भी काफी इंपॉर्टेंट डेटा पॉइंट है, इसके बारे में भी आप लोग आइडिया रखिएगा थोड़ा सा। वर्ल्ड में कौन सी कंट्री ऐसी है, पंद्रह टॉप कंट्री के नाम बताए गए हैं जो सबसे ज्यादा खर्चा करती है अपनी डिफेंस के ऊपर, यानी कि मिलिट्री के ऊपर सबसे ज्यादा एक्सपेंडिचर करती है, ऐसी टॉप पंद्रह कंट्री कौन सी है। तो सबसे बड़ी तो बात यही होगी, आप लोग कॉमन सेंस से यहां पर बता सकते हैं कि कौन सी कंट्री वर्ल्ड में सबसे ज्यादा एक्सपोर्ट कर रही है वही कंट्री सबसे ज्यादा कहीं ना कहीं खर्चा करेगी। एक तो बात आप लोग ये बोल सकते हैं, पर हाँ वो एक अकेली कंट्री हो सकती है, बाकी और अलग अलग तरीके से देखने को मिलेगा। तो टॉप पर तो यूएसए ही है, बेचने में भी सबसे ज्यादा है और खर्चा करने में भी, तो ये आप लोगों को देखने को मिलेगा। सबसे ज्यादा जो स्पेंडिंग की जाती है ऑल ओवर वर्ल्ड में वो की जाती है यूएसए के द्वारा अड़तीस परसेंट। चाइना है दूसरे नंबर पर, यहां पर ये करता है चौदह परसेंट। तीसरे नंबर पर यहां पर अभी इंडिया आ गया है। रीजन क्या है देखिए इन कंट्रीज का, यूएसए तो इसलिए खर्चा कर रहा है यहां पर क्योंकि इसको जो है अपना डिफेंस जो एक्सपोर्ट है वो बढ़ाकर रखना है, क्योंकि बहुत ज्यादा पैसा कमाते हैं इससे। चाइना इसलिए कर रहा है, चाइना यहां पर यूएसए को टक्कर देने के चक्कर में है ताकि यहां पर आगे आने वाले टाइम में ये यूएसए को टक्कर दे सके और आसपास वाले रीजन में जहां जहां ये अपना आधिपत्य जमाता है कि हाँ ये मेरा एरिया है, जैसे साउथ चाइना सी ले लीजिए या फिर इंडिया के साथ में इसके बॉर्डर डिस्प्यूट ले लीजिए, तो ये इसलिए बढ़ा रहा है ताकि कोई भी इसके सामने न टिक सके और ये मिलिट्री पावर को यूज करके सामने वाले को दबा सके। इंडिया क्यों है यहां पर, इंडिया आखिर तीसरे नंबर पर कैसे आ गया सबसे ज्यादा खर्चा करने में? इंडिया तीसरे नंबर पर इसलिए है यहां पर क्योंकि आज की डेट में हमारे सबसे बड़े दो दुश्मन है, एक तो है चाइना और दूसरा है पाकिस्तान। तो चाइना और पाकिस्तान अगर किसी भी तरीके से कल को अगर हमारे साथ में, क्योंकि दोनों की आज के डेट में ये बोलते हैं पाकिस्तान वाले की चाइना और हमारा जो एक तरीके से रिश्ता है वो पर्वत से भी ऊंचा है और एक तरीके से ये समझिए सबसे जो गहराई में जो चीजें हैं समुद्र से भी गहरा है, तो ये बातें यहां पर बोली जाती है, यानी कि गुड़ से भी मीठा है। तो ऐसी बातें इनके द्वारा बोली जा रही है क्योंकि आज के डेट में ये काफी हद तक डिपेंडेंट हो चुके हैं चाइना के ऊपर। तो इस तरीके से कल को चाइना किसी भी हद तक जा सकता है हमको सप्रेस करने के लिए, पाकिस्तान को सपोर्ट करने के लिए, तो हमको अपने ऊपर डिपेंडेंट रहना पड़ेगा। क्योंकि आप आज के डेट में आप लोगों को पता है चाइना और रशिया के रिलेशन काफी अच्छे हो चुके हैं। अगर कल को यहां पर हम लोग बोले उस टाइम पर तो अलग बात थी जब यहां पर इंदिरा गांधी जी थी 1971 में, जब बांग्लादेश एक अलग कंट्री बनाया गया पाकिस्तान से अलग करके, कि रशिया हमारे साथ में आकर खड़ा हो गया था। पर आज की डेट में इस चीज के चांस काफी कम होंगे। उसका रीजन मैं आप लोगों को बताऊंगा अभी आने वाले टाइम में, क्योंकि आज की डेट में जो रशिया है वो मेनली चाइना के ऊपर डिपेंड हो गया है। क्योंकि जो वेस्टर्न वर्ल्ड है, जब से यहां पर आप लोगों को क्रीमिया वाला इशू पता है, यहां पर जो यहां पर जो क्रीमिया हथियाया गया यूक्रेन का रशिया के द्वारा, तब से जो वेस्टर्न वर्ल्ड है उन्होंने रशिया से मुंह मुंह फेर लिया। क्योंकि जी एट कंट्री हुआ करती थी एक ग्रुप, उसमें जी सेवन रह गई है, रशिया को बाहर निकाल दिया उसमें से।
तो ये स-, ये कंडीशन देख सकते हैं। यूएसए ऑलरेडी यहां पर चिढ़ी रहा है, तो चाइना एक अकेला ऐसा कंट्री है जो काफी हद तक जो यहां पर रसिया को एक तरीके से रसिया से चीजें खरीद रहा है, ठीक है, क्रूड ऑयल वगैरह सप्लाई यहां पर रसिया से खरीद रहा है। तो सबसे बड़ी बात यहां पर यह हो गई कि रसिया जो है चाहकर भी चाइना के खिलाफ नहीं जा सकता कंडीशन को देखते हुए। तो इसलिए आज की डेट में अगर बोले यहां पर हम लोग यहां पर कि रसिया उसी तरीके से हेल्प करेगा तो ये सही नहीं होगा। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है, एक टाइम पर सबसे ज्यादा हम लोग जो खरीदा करते थे सामान, वो खरीदा करते थे किससे, हम लोग खरीदा करते थे रसिया से, पर आज की डेट में हम लोग घटकर आ गए हैं रसिया से, काफी कम दूर आ गए हैं। और सबसे ज्यादा आज के डेट में जो हम लोग खरीद रहे हैं वो यहाँ पर अलग अलग कंट्री से खरीद रहे हैं, जिसमें से यूएसए कहीं ना कहीं आप लोगों को टॉप पर चलता हुआ नजर आएगा। यानी कि एक टाइम पर रसिया हमारा टॉप सप्लायर हुआ करता था, आज के डेट में यूएसए उसके बराबर में आगे खड़ा हो गया, यानी कि रसिया और यूएसए से हम लोग चीजें यहाँ पर आज के डेट में खरीद रहे हैं। तो इसलिए भी यहाँ पर रसिया कहीं ना कहीं हम लोगों से चिढ़ रहे हैं। इसीलिए कुछ दिनों पहले आप लोगों ने देखा होगा रसिया ने क्या किया था, पाकिस्तान के साथ में एक्सरसाइज की थी। नॉर्मली पाकिस्तान के साथ में कभी रसिया डिफेंस एक्सरसाइज नहीं करता, उसको इक्विपमेंट सप्लाई नहीं करता है, पर लेकिन इंडिया जिस तरीके से यूएसए की तरफ को टिल्टेड हो रहा है उसी का ध्यान रखते हुए यहां पर रसिया क्या कर रहा है, रसिया यहां पर एक तरीके से ईरान और पाकिस्तान, वो पाकिस्तान और चाइना की सब तरफ को टिल्टेड हो रहा है। तो ये कंडीशन आप लोग यहां पर देख सकते हैं। तो ये हो गई चार कंट्री, सबसे ऊपर रसिया, सबसे ऊपर यूएसए, दूसरे नंबर पर चाइना, तीसरे पर इंडिया, चौथे पर रसिया, पांचवें पर है सऊदी अरेबिया, छठे पर है फ्रांस, सातवें पर जर्मनी, आठवें पर यूके और नौवें पर जापान, फिर है साउथ कोरिया, फिर है ब्राजील, फिर है इटली, फिर है ऑस्ट्रेलिया, फिर है कनाडा, फिर है इसराइल। ये वो कंट्री है जो अपनी डिफेंस के ऊपर सबसे ज्यादा खर्चा करती हैं। तो टॉप 15 कंट्री है। ये भी रिपोर्ट किसके द्वारा तैयार की जाती है, ये भी SIPRI के द्वारा ही बताया जाता है। तो ये सारा डेटा आप लोग के माइंड में बिल्कुल क्लियर होना चाहिए। ऐसे ऐसे क्वेश्चन भी आप लोगों से बड़ी फ्रीक्वेंटली पूछे जा सकते हैं अलग अलग रीजन के बारे में। तो ये भी यहाँ पर आप लोगों को मैं बताने वाला हूँ। यहाँ पर मिलिट्री एक्सपेंडिचर रीजन वाइज सबसे ज्यादा कौन खर्चा करता है, यानी कि पर्टिकुलर रीजन में सबसे ज्यादा खर्चा किसका होता है। तो यहाँ पर जो व्हाइट वाला जो बेसिकली पोर्शन दिखाने की कोशिश की जा रही है जो काफी कम है यहाँ पर, ये अफ्रीका कॉन्टिनेंट है। यानी कि अगर आप लोगों को मैं मैप में दिखाऊं तो ये पर्टिकुलर रीजन है यहाँ पर जो सबसे कम मिलिट्री के ऊपर खर्च करता है। आप लोगों को पता है ये ऐसी एरिया है यहाँ पर जहां पर आप लोगों को कुछ भी ढंग से नजर नहीं आएगा। यानी कि कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि ये गरीब कंट्री है, इनकी रोजी रोटी जैसे तैसे चल जाए वही बहुत बड़ी बात है। यहाँ पर मैक्सिमम कंट्री जो है उनकी खस्ता हालत रहती है और इसी के साथ में प्रॉपर डेमोक्रेसी भी नहीं है। बहुत सारी कंट्रीज में अगर कोई एक बार यहाँ पर रूरल आ जाता है तो वो अपनी एक तरीके से पैर जमा कर रखता है, वहां से निकलने की कोशिश नहीं करता, वो सोचता है कि बस वही बना रहे वहां पर। तो ये भी सिचुएशन देखने को यहाँ पर मिलती है। तो अफ्रीका कॉन्टिनेंट में सबसे कम खर्चा आप लोग देखने को मिलेगा यहाँ पर होता है। दूसरे नंबर पर आप लोग बोल सकते हैं यहाँ पर अमेरिका। अमेरिका ये वाला सारा एरिया है। आज की डेट में सबसे ज्यादा जो एक्सपेंडिचर किया जाता है ये अमेरिका वाले रीजन में किया जाता है, ठीक है। तीसरे नंबर पर आगे यहाँ पर ये क्या है, एशिया और ओशियानिया। एशिया और ओशियानिया में कौन आ गया यहाँ पर, आप लोग बोल सकते हैं यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया वगैरह आ गया, इंडिया आ गया, इसी के साथ में चाइना आ गया। तो ये कंट्री आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगी। फिर थोड़ा ऊपर चलेंगे तो आप लोग यहाँ पर यूरोप और फिर मिडिल ईस्ट आप लोगों को देखने को मिलता है, ठीक है। तो इस तरीके से रीजन वाइज भी आप लोगों से क्वेश्चन पूछा जा सकता है एग्जाम में कि सबसे ज्यादा कौन खर्चा करता है। तो ये भी जो अप्रैल में अभी यहाँ पर SIPRI के द्वारा रिपोर्ट प्रस्तुत की गई थी उसमें ये सारी बातें इनके द्वारा यहां पर बताई गई हैं। तो ये सारे क्वेश्चन आप लोगों से डायरेक्ट प्रीलिम से पूछे जा सकते हैं। जैसे आप लोगों ने देखा होगा बजट और इकोनॉमिक सर्वे में जो भी चार्ट वगैरह आते हैं कि कहां पर एक्सपेंडिचर हो रहा है, कहां पर कितना खर्चा हो रहा है, उससे बड़ी फ्रीक्वेंटली यहां पर क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि पैसा आ कहां पर रहा है, जा कहां पर रहा है। तो ये मैंने आप लोगों को इकोनॉमिक सर्वे में भी जब बजट के लेक्चर लिए थे आप लोगों का, उसमें मैंने आप लोगों को ये सारी चीजें अच्छे से समझाई थी। तो वही चीजें आप लोग इसके ऊपर भी इंप्लीमेंट कर कर यहाँ पर देख सकते हैं SIPRI के बारे में जो जो इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन इसके द्वारा प्रोवाइड कराई गई है। तो ये है बेसिक जो मुझे आप लोगों को बताना था। अब आर्टिकल के ऊपर चलता हूं और आर्टिकल में भी वो सारी बातें आप लोगों को यहां पर जानने को मिलेगी एक्स्ट्रा जो यहां पर आप लोगों को पता होना चाहिए, और उसके बारे में आप लोगों से इंटरव्यू भी क्वेश्चन बने तो आप लोग क्वेश्चन का आंसर यहां पर दे पाएंगे। ठीक है, तो आइए आगे बढ़ते हैं। पर छोटी सी कुछ बातें और जान लीजिए आप लोग जो यहां पर जो यहां पर मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं। जैसे कि यूएसए और फ्रांस जो है वो सबसे ज्यादा आज के डेट में इंक्रीज कर रहे हैं, जो मेजर आर्म एक्सपोर्टर हैं, यानी कि फ्रांस भी यहां पर उसी कैटेगरी में आ रहा है। सऊदी अरेबिया सबसे बड़ा हो गया इंडिया के बाद में। मेजर अगर बात करें आर्म एक्सपोर्टर में जो रसिया है वो डिक्रीज हो गया है अट्ठारह परसेंट के करीब दो हज़ार दस से चौदह और पंद्रह से उन्नीस के बीच में। रीजन इसका क्या है, क्योंकि रसिया ने इंडिया को खो दिया है, इंडिया सबसे ज्यादा इंपोर्ट कर रहा था और आज के डेट में इंडिया को खो दिया है रसिया ने कहीं ना कहीं। इसके भी कई सारे रीजन है अगर आप लोगों से कोई पूछे। एक तो सप्लाई, अगर कोई हम लोग आइटम रसिया से खरीद कर लेकर आते हैं, रसिया की जो कंपनी है वो बहुत ज्यादा करप्ट कंपनी है, यानी कि एक तरीके से वहां पर करप्शन बहुत ज्यादा देखने को मिलता है। इसी के साथ में डीले सप्लाई बहुत ज्यादा हो जाती है, बताते कुछ है फिर उसको बहुत ज्यादा लेट कर देते हैं चीजों को। तो कई सारे रीजन है। जो इक्विपमेंट है उससे ज्यादा क्वालिटी का आज के डेट में यूएसए और दूसरी कंट्री प्रोवाइड करा रहे हैं। तो ये भी एक बहुत बड़ा रीजन आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा कि रसिया से हम लोगों ने सप्लाई जो है वो कहीं ना कहीं कम कर दी है, क्योंकि at the end of the day अपनी सिक्योरिटी को तो खतरे में डाल नहीं सकते हम लोग किसी के साथ में यारी दोस्ती निभाने के चक्कर में, तो वो काफी ज्यादा जरूरी है। तो इसीलिए यहां पर ये सारी चीजें आप लोग इसके बारे में भी आइडिया रखिएगा कि कहां पर हो रहा है, क्यों हो रहा है और ऐसा ही क्यों हो रहा है। तो ये सारी चीजें अगर आप लोग क्लियर करके चलेंगे तो आप लोग एक एनालिटिकल तरीके से चीजों को सोच पाएंगे, वरना आप लोग आंख बंद कर चीजें करेंगे फिर आप लोग ढंग से किसी भी चीज का आंसर नहीं दे पाएंगे। तो ये काफी इंपॉर्टेंट फैक्ट है जो कि आप लोग के माइंड में क्लियर होना चाहिए। अब चलते हैं यहां पर मेन टॉपिक के ऊपर। यहां पर अभी आप लोगों का बेस बन रहा था, अब पूरा फोकस हम लोग अपनी कंट्री पर करने वाले हैं। आप लोग को पता है गवर्नमेंट के द्वारा अभी आत्मनिर्भर भारत अभियान की बात की जा रही है, तो सेल्फ रिलायंस की बात यहां पर की जा रही है। तो उसी को हम लोग देखेंगे कि क्या बातें यहां पर की जा रही है। तो इस तरीके से आप लोग इसको फोकस देकर चलिएगा कि आत्मनिर्भर होने का मतलब है कि हम लोग एक तरीके से अपने ऊपर डिपेंडेंट रहे, बाहर की किसी भी कंट्री के ऊपर डिपेंडेंट रह रहे। क्या क्या वनरेबिलिटीज है, क्या क्या कमियां हैं, क्या स्ट्रेटजी लेकर चलनी है, क्या क्या नेशनल सिक्योरिटी के लिए कंसर्न है, वो सारी बातें ध्यान में रखकर हम लोग को आगे बढ़ना है। तो इसके बारे में यहाँ पर बात की जा रही है। जब से यहाँ पर आत्मनिर्भर अभियान लॉन्च किया गया गवर्नमेंट के द्वारा, कई सारे जोक बन रहे हैं। अभी एक जोक यहाँ पर देखा मैंने, उसमें यह बोला जा रहा है कि जो एक वाइफ है वो अपने हस्बैंड के पर्स से पैसे निकालती है, तो पैसे निकालने के बाद में हस्बैंड पूछता है कि आ, आपने मेरे पर्स से पैसे निकाले, तो बोलती है हाँ। तो उसने बोला कि हस्बैंड ने बोला कि मांग लेता यार, निकालने की क्या जरूरत थी। उसने बोला कि मुझे मांगना अच्छा नहीं लगता बार बार, अब मुझे आत्मनिर्भर बनना है। <laughs> तो ये ऐसी ऐसी चीज़ें आप लोगों को देखने को मिलेगी। ये जोक मैंने ट्विटर पर भी शेयर किया था, तो काफ़ी अच्छी है बातें ये सारी चीज़ें। कहीं ना कहीं अपने मूड को थोड़ा सा रिलैक्स कर लिया करो पढ़ाई के ड्यूरेशन में, ऐसी ऐसी चीज़ें थोड़ी देखता रहा करो, उससे क्या रहेगा आप लोग पढ़ते भी रहोगे और मूड आप लोगों का जो है वो रिफ्रेश रहेगा।
तो एक अच्छा मूड आप लोगों का रहेगा और चीजें आप लोग अच्छे से चीजों को समझ पाओगे, ठीक है। तो रिलैक्स होना काफी ज्यादा जरूरी है। आइए बात करते हैं यहाँ पर आर्टिकल के बारे में जो आप लोगों को पता होना चाहिए और क्या-क्या बातें यहाँ पर बन सकती हैं और एक अच्छा आप लोगों के माइंड में डिटेल होना चाहिए इसके बारे में, क्योंकि अपनी कंट्री की डिफेंस सिक्योरिटी के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं। आप लोगों को पता है अभी रिसेंटली हमारी कंट्री की डिफेंस मिनिस्ट्री के द्वारा बोला गया आत्मनिर्भर बनना है, डिफेंस प्रोडक्शन के अंदर में ये अनाउंस किया गया। तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले लॉन्ग स्टैंडिंग स्ट्रेटजी होनी चाहिए हमारी कंट्री में, इसी के साथ में नेशनल सिक्योरिटी के ऊपर फोकस देना चाहिए। तो तभी हम लोग यहां पर काम करेंगे जब हम लोग एक्सटर्नल फैक्टर के ऊपर डिपेंडेंसी हमारी कम होगी, यानी कि जो बाहर से हम लोग चीजें खरीद कर लेकर आते हैं तो वो हम लोग को काम करना पड़ेगा। आखिर ऐसा क्यों बोला जा रहा है, इसका सबसे बड़ा रीजन ये है, आप लोगों को पता है कि यूएसए जो है वो बिना पैंदी का लोटा है, उसको जहां पर फायदा मिलेगा उधर को लुढ़क लेता है। आज की डेट में पाकिस्तान और यहां पर चाइना वगैरह के खिलाफ खड़ा हुआ है। एक टाइम ऐसा था कि पाकिस्तान से बड़ा पालतू, एक तरीके से वर्ड थोड़ा सा वैसे यूज करूंगा पर लेकिन रियलिटी थी, पाकिस्तान से बड़ा पालतू कुत्ता कोई नहीं था इसका। एक टाइम पर ऐसा था क्योंकि जब भी कुछ कराना होता था तो पाकिस्तान के हिसाब से कराता था, पाकिस्तान को दुनिया भर का पैसा देता था यहाँ पर ये उस टाइम पर यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका। तो वो कंडीशन यहाँ पर अलग देखने को मिलती थी। यानी कि कहने का मतलब यहाँ पर ये आज के डेट में हम लोग इसके ऊपर डिपेंडेंट नहीं रह सकते, हो सकता है कल को इसको फायदा मिले किसी और कंट्री से, उसके साथ में जाकर मिल जाएगा। तो ये एक तरीके से रिलायबल पार्टनर नहीं है। और जब से डोनाल्ड ट्रंप हो गए यहाँ पर इकट्ठे, तो ये उनके लिए रिलायबल नहीं है जो इनके बहुत अच्छे दोस्त थे, वो ये हमारे लिए क्या रिलायबल होगा। जैसे साउथ कोरिया जापान के बारे में बात की, जापान तक का इसने बोल दिया यहाँ की कि अपनी सिक्योरिटी अपने आप देखो, हम आपके ऊपर खर्चा नहीं करेंगे। तो बिजनेसमैन है, बिजनेसमैन माइंड के तरीके से सोचता है। तो इसलिए यहाँ पर किसी भी कंट्री के ऊपर इस टाइम पर डिपेंडेंट रहना सही नहीं होगा। और कोविड नाइन्टीन ने आंखें खोल दी। रीजन क्या था, चाइना के ऊपर इतनी सारी डिपेंडेंसी हर एक कंट्री की कि मैन्युफैक्चरिंग जो अपना सेटअप है चाइना के अंदर ले जाके रख दिया, तो उसने बहुत बड़ा झटका दिया यहाँ पर। तो इसलिए कंट्री जो है वो अब सुधर रही है और वहां से निकलकर बाहर आ रही है। तो इसी के चलते यहाँ पर ये काफी इंपॉर्टेंट है जो कि आप लोग इसके बारे में याद रखिएगा। सबसे पहले जो बात की जा रही है पास्ट डिकेड में अगर आप लोग देखें तो हमारी कंट्री सबसे ज्यादा इंपोर्ट करती थी वर्ल्ड में, सबसे ज्यादा वो था बारह परसेंट ग्लोबल आर्म इंपोर्ट हम लोग करते थे, यानी कि बाहर से हम लोग जो भी रिक्वायरमेंट सामान है यहाँ पर जो भी आप लोग देखते हैं डिफेंस से रिलेटेड वो बाहर से खरीद कर लेकर आते, लेकर आते थे, तो टॉप लिस्ट हमारी थी। आज की डेट में सबसे टॉप पर कौन है, वो सऊदी अरेबिया है, वो पहुंच गया टॉप पर यहाँ पर दो हज़ार अठारह उन्नीस में, वरना सत्रह अठारह सबसे पहले हम आया करते थे। आज हम लोग यहाँ पर नौ परसेंट के लगभग आ चुके हैं जो ग्लोबल आर्म इंपोर्ट कर रहे हैं। तो टॉप पर बारह परसेंट है वर्ल्ड का, नौ परसेंट इंडिया है, तो आज भी कम नहीं है, दूसरे नंबर पर आज भी सबसे ज्यादा हम ही खरीद रहे हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है जो कि आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट अगर बात करूं यहाँ पर तो बात कर रहे हैं डिफेंस के बारे में। डिफेंस से रिलेटेड अगर हम लोग बात करते हैं तो वेपन जो भी होते हैं, जो भी यहाँ पर चीजें खरीदी जाती हैं, तो इसके चलते हम लोगों को ये देखने मिलेगा कि कई बार वनरेबिलिटी क्रिएट हो जाती है। मान लीजिए मिलिट्री क्राइसिस यहाँ पर चल रहा है, सामने वाली कंट्री ने हमारी हमारी जो झड़प चल रही है वो पाकिस्तान या फिर चाइना के साथ में, और यूएसए ने सप्लाई करने से मना कर दिया कि हम लोग तो सप्लाई नहीं करेंगे, तो क्या कंडीशन यहां पर बन जाएगी अगर बाहर की कंट्री के ऊपर डिपेंडेंट रहते हैं। तो कोविड नाइन्टीन के बारे में अगर बात करें तो उसने कहीं ना कहीं माइंड को हिलाया है कि दूसरी कंट्री के ऊपर डिपेंडेंट रहना हमारे लिए खतरनाक साबित हो सकता है सिविल और डिफेंस सेक्टर दोनों के मामले में। जैसे आप लोगों को पता है दवाई के मामले में आप लोग बात करें तो हम लोग काफी कुछ यहां पर चाइना से खरीद कर लेकर आते हैं। बेसिक जो हम लोग यहां पर आज के डेट में दवाइयाँ बनाते हैं तो उसका बेसिक रॉ मटेरियल हम लोग चाइना से खरीद कर लेकर आते हैं। अभी यहाँ पर ये दवाई का जो बेसिकली सप्लाई यहाँ पर बंद होगी तो आप लोगों को देखने को मिला काफी ज्यादा प्रॉब्लम यहाँ पर पड़ने लगी थी। तो कम से कम बेस तो अपने पास में रखो, बाकी जो चीजें आप लोग करनी है वो करते रहो। तो ये चीजें आप लोगों को सोचनी पड़ेगी, कोई बैरियर नहीं होना चाहिए अपनी कंट्री की सिक्योरिटी को आप लोगों को प्रोवाइड कराना है और कहीं ना कहीं एम्बिशन आप लोगों को अब आगे लेकर चलनी पड़नी है। ग्रेट पावर अगर बनना है तो टेक्नोलॉजी कैपेसिटी आप लोगों को बढ़ानी पड़ेगी, अपनी ही कंट्री में आप लोगों को डिफेंस मैन्युफैक्चर करना पड़ेगा। और इतना नहीं कि आप लोगों को बस यहाँ पर अपना जो सेल्फ रिलायंस करना है, आत्मनिर्भर होना है, इतना भी करना है कि ताकि आप लोग उसको एक्सपोर्ट कर सकें, क्योंकि जब एक्सपोर्ट करेंगे तभी आप लोग यहाँ पर एक सही लेवल प्लेइंग फील्ड में आकर खड़े होंगे। तो इसी के चलते हमारी कंट्री में एक नई एक डिफेंस प्रोक्योरमेंट प्रोसीजर की बात यहाँ पर की गई थी। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है, जिसको शॉर्ट फॉर्म में डीपीपी बोलते हैं। आगे आर्टिकल में डीपीपी लिखा होगा तो इसका मतलब आप लोग समझ जाइएगा, ठीक है। तो 2020 में यहाँ पर भी इसको फॉर्मुलेट किया गया था। तो यहाँ पर अभी हमारी कंट्री में एक पोस्ट है जिसको बोलते हैं CDS, यानी कि chief of defence staff. Chief of defence staff जो है हमारी कंट्री में यहाँ पर ये आज की डेट में एक ऐसी पोस्ट बन गई है कि हाँ पहले क्या हुआ करता था, एयरफोर्स, आर्मी और इसी के साथ में नेवी, ये सारे जाकर डिफेंस मिनिस्ट्री से मिला करते थे। आज के डेट में इनके बीच में एक पोस्ट आ गई है जिसको चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ बोलते हैं। अब यहां पर आकर ये इससे मिलेंगे, यानी कि कहीं ना कहीं अब तीनों जो फोर्सेज हैं उसमें आप लोग एक सिंक्रोनाइजेशन करके चल सकते हैं। तो इसके चलते जो टास्क है यहाँ पर कैसे तीनों फोर्सेज को क्या क्या रिक्वायरमेंट है यहाँ पर, तो डायरेक्ट यहाँ पर जो मिनिस्ट्री है वो यहाँ पर CDS के साथ में बात कर सकती है और CDS फिर यहाँ पर इनके साथ में डिस्कस करेगी। तो इस तरीके से क्या क्या रिक्वायरमेंट है तो वो सारी चीजें अब हम लोग को यहाँ पर इसके चलते समझनी चाहिए और इसको हम लोग को एक अपॉर्चुनिटी मूवमेंट की तरीके से लेना चाहिए कि हमारे पास में ये एक अवसर है और उसको यूज करना चाहिए अपने अवसर को। इंडिया के बारे में अगर आप लोगों से मैं बात करूं, इंडिया का जो मैन्युफैक्चर है आज के बारे में उसको बात करूं तो बजट के लिए एक बजट में इसके लिए एक सेपरेट होना चाहिए, सेपरेट एक तरीके से स्लॉट होना चाहिए बजट में, ताकि डिफेंस में हम लोग अपनी ही कंट्री में एक तरीके से इन्वेस्टमेंट कर सकें। क्योंकि अपनी ही डोमेस्टिक कैपिटल अगर हम लोग यहाँ पर फोकस देकर चलेंगे तो प्रोक्योरमेंट के ऊपर तो तब अच्छा रहेगा, यहाँ पर बाहर की कंट्री के ऊपर डिपेंडेंट नहीं रहना है। इसके चलते हम लोग क्या करना पड़ेगा, अच्छे से पैसा प्रोवाइड कराना पड़ेगा और हमारी कंट्री का जो प्राइवेट डिफेंस मैन्युफैक्चरर है उसको हम लोग को सपोर्ट करना पड़ेगा। उसी के चलते हम लोग अपनी कैपेसिटी बढ़ा सकते हैं, टेक्नोलॉजी स्किल बढ़ा सकते हैं और क्वालिटी कमिटमेंट भी हम लोग बढ़ा सकते हैं बेटर। देखिए आज के डेट में आप लोगों को पता है क्या होता है, आप लोग थोड़ा यहां पर समझिए। आज की डेट में मान लीजिए हम लोग फ्रांस से कुछ सामान खरीद कर लेकर आते हैं तो क्या करता है फ्रांस हमारी कंट्री में क्या करता है, उसको मान लीजिए मैन्युफैक्चर करना स्टार्ट करता है उसको, ठीक है। तो मान लीजिए फ्रांस से हम लोगों ने बोला हम लोग को तुमसे कोई भी हम लोग को मान लीजिए रफेल ही खरीदने हैं, तो ये क्या कर रहा है आज के डेट में, अगर मान लीजिए फ्रांस में ही बना रहा है, डायरेक्ट खरीद कर लेकर आ रहे हैं तो कोई बात नहीं है, अगर वो आकर उसको इंडिया में बना रहा है तो फिर क्या कर रहा है, लोकल जो प्लेयर है हमारी कंट्री के उससे हेल्प ले रहा है यहाँ पर। तो जो हमारी कंट्री में सामान बना रहा है फ्रांस, अगर फ्रांस की कोई कंपनी, तो हमारी कंट्री के जो लोकल प्लेयर है उनसे हेल्प ले रहा है। और ये कंपनी जो फ्रांस की होती है वो बोलते हैं कि हमारे लोकल प्लेयर बहुत अच्छा काम करते हैं, यानी कि हम लोग क्या कर रहे हैं, ये हमारी गवर्नमेंट हो गई, वो सामान खरीद रही है फ्रांस से, फ्रांस हमारी कंट्री में आकर काम कर रहे हैं और लोकल हमारी कंपनी को यूज कर रहा है और तब जाकर बनाकर हमारी कंट्री को बेच रहा है। तो एक तरीके से यहां पर फ्रांस को इंटरमीडिएटरी यूज कर रहे हैं। क्यों ना हम लोग फ्रांस को यहां से हटाई दे, अपनी लोकल कंट्री को डायरेक्ट जो कंपनी है उनको डायरेक्ट सप्लाई करें, जबकि खुद ये बाहर की कंपनी बोलती है कि हमारी जो जो हमारी जो ये खुद सब कॉन्ट्रैक्टर हैं यहाँ पर, ये ये काफी अच्छा एक तरीके से चीजों में काम करते हैं। इसको आप लोग समझने के लिए थोड़ी सी बात यहाँ पर ये समझिए। मान लीजिए आज की डेट में आप लोगों को कोई एक कार बनानी है, ठीक है, यहाँ पर आप लोगों को कोई एक कार बनानी है, तो मान लीजिए कोई बाहर की कंपनी है फ्रांस की और वो हमारी कंट्री में आकर कार बना रही है, तो कार बना रही है तो वो क्या कर रही है, टायर खरीद कर लेकर आ रही है हमारी लोकल कंपनी से, हैंडल खरीद लिया, प्लास्टिक खरीद ली जो उसमें यूज होगा, और फिर यहाँ पर एक पूरा असेंबल करके उसको फिर यहाँ पर हमारी कंट्री में उसको बेच रही है। तो यहां पर क्या हो गया, एक तरीके से कॉन्ट्रैक्ट दिया हम लोगों ने इसको, हमारी कंट्री में चीजें बना रही है और लोकल प्लेयर जो सब कॉन्ट्रैक्ट हो गए, कोई टायर लेकर आ रहा है, कोई प्लास्टिक लेकर आ रहा है, कोई रबर लेकर आ रहा है, तो उससे यहां पर सामान खरीद रहे हैं, तब ये गाड़ी बना रहे हैं। और फिर ये बोल भी रहे हैं कि यहां पर ये लोकल प्लेयर जो है वो काफी अच्छी क्वालिटी का माल प्रोवाइड कर रहे हैं। तो फिर हम लोग क्यों डायरेक्ट इन्हीं को सारा काम करने के लिए नहीं दे रहे हैं, इसको बीच में से ही ना हटा दें, हम लोग अपनी ही कंट्री के ऊपर फोकस करें। तो इसके ऊपर फोकस देने की बात की जा रही है, तो ये काफी इंपॉर्टेंट है। पर लेकिन इसके चलते आप लोगों को यह भी ध्यान रखना पड़ेगा, हम लोग अपनी कंट्री के ऊपर डिपेंडेंट तो रह सकते हैं, पर लेकिन क्वालिटी के मामले में थोड़ा सा हमारी कंट्री की जो जो बेसिकली चीज़ें मैन्युफैक्चर रहती हैं वो ग्लोबल लेवल पर कंपटीशन में नहीं आ पाती हैं। फॉरेन जो एक तरीके से कॉम्पिटिटर है वो यहाँ पर काफ़ी अच्छी क्वालिटी का मटेरियल प्रोवाइड कराते हैं, वरना हमारी कंट्री में भी Akash, Nag, light combat aircraft, light combat helicopter, artillery gun, radar, electronic warfare system, arm, यहाँ पर आर्मर्ड जो व्हीकल हैं, ये सारी चीज़ें हमारी कंट्री में भी खुद हम लोग बना रहे हैं। पर लेकिन जो क्वालिटी के साथ में हम लोग मैच करते हैं जब इसको इंटरनेशनल लेवल पर, तो हम लोग उनके साथ में कंपीट नहीं कर पाते हैं। तो सबसे बड़ी जो इंपॉर्टेंट फैक्ट है वो ये है कि हम लोग को ये अंडरस्टैंड करना पड़ेगा कि उनके साथ में अगर कंपीट करना है तो रिसर्च एंड डेवलपमेंट पर हम लोग को खर्चा करना पड़ेगा, आर एन डी अपना बढ़ाना पड़ेगा, तो उसके चलते हम लोग को फोकस देकर चलना पड़ेगा। पर लेकिन अगर किसी को आर एन डी बढ़ाना है आप लोगों को उसमें अच्छा खासा खर्चा करना पड़ेगा, पर लेकिन उनको यह भी नहीं पता कि गवर्नमेंट हमसे खरीदेगी। अगर प्राइवेट प्लेयर कल को वो खर्चा करने भी लगे तो उनको ये पता ही नहीं है कि गवर्नमेंट हमसे खरीदेगी या नहीं खरीदेगी। अगर उनको पता है कि गवर्नमेंट कम से कम ये हमसे खरीदेगी ही खरीदेगी और उनके सामने हम लोग ऑप्शन रखें, तो फिर ये इनको और इंप्रूव्ड वर्जन इनका निकालने की कोशिश करेंगे यहाँ पर। तो एक तरीके से हम अपनी ही कंट्री के ऊपर डिपेंडेंट यहाँ पर कहीं ना कहीं हो पाएंगे अगर ऐसे हम लोग चलते हैं तो। कई बार एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या देखने को मिलती है, कोई भी अगर हमारी कंट्री को सप्लाई करता है तो जो टाइम बाउंड टेस्टिंग और प्रोक्योरमेंट फैसिलिटी है, मान लीजिए क्या होता है, पहले तो सामने वाला डिलीवर काफी लेट करता है, फिर हम लोग टेस्ट करते हैं, उनको प्रोक्योर करते हैं, वो सारी चीजों में एक प्रोसीजर है वो हम लोग ढंग से फॉलो नहीं कर पाते हैं। तो अभी गवर्नमेंट के द्वारा प्रोमिस किया गया कि प्रोफेशनल एक यहाँ पर यूनिट इसके लिए अलग से बनाई जाएगी ताकि प्रॉपर आप लोग उसको चेक कर सको और फटाफट उसके बारे में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करा सको। इसी के चलते यहाँ पर अगर बात करते हैं तो इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा अप्रूव किए गए हैं पास्ट में 200 के करीब डिफेंस एक्वाइजिशन प्रपोजल, यानी कि लगभग 4 ट्रिलियन के करीब हम लोगों ने यहां पर रुपी की बात की जा रही है, डॉलर की नहीं, 4 ट्रिलियन रुपी के करीब हम लोगों ने यहां पर चीजें खरीदने की बात की गई है लगभग, अगर आप लोग देखते हैं। पर लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट क्या है यहां पर, सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट यहां पर सारी चीजें लेट हो रही हैं, डिले हो रही हैं। क्यों? हमारी कंट्री में टेस्टिंग प्रोसीजर को ध्यान में रखते हुए प्रोक्योरमेंट प्रोसीजर को वो काफी टफ है। आप लोग बोलते हैं बाबा आदम के जमाने की चीजें फॉलो कर रहे हैं, तो वही कंडीशन आप लोग यहां पर देखने को मिलती है।
जबकि अगर दूसरी कंट्री बात करें तो झट मंगनी और फट ब्याह की बात करते हैं, पर लेकिन हम लोग काफी डिलेस में करते हैं। तो अब यहां पर एक अपॉर्चुनिटी है कि हम लोग इनको री एग्जामाइन करना स्टार्ट कर दें और प्रायोरिटी देना स्टार्ट करें, ताकि कैसे रिसर्च और डेवलपमेंट पर फोकस करना है अपनी ही कंट्री के ऊपर। और इसमें सबसे बड़ा काम कौन कर सकता है, वो कर सकता है चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यानी कि CDS. तो CDS यहां से ट्राई सर्विस एंगल के हिसाब से सोच सकता है। मैंने अभी आप लोगों को बताया कि चीफ ऑफ डिफेंस, अच्छा कौन है आज के डेट में चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ, ये तो आप लोगों को पता ही होगा, नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिए चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ कौन है। तीनों सर्विस की अगर बात करते हैं एयरफोर्स, आर्मी और नेवी के बारे में, तो इनके ऊपर CDS बैठ गया है। अब आप लोग इसको ऐसे भी समझिए थोड़ा सा, यहां पर ट्राई सर्विस एंगल से देखने को मिले, मिल, देखने को मिलेगा और रिडंडेंसी जो है यहां पर अवॉइड करनी पड़ेगी। इसका क्या मतलब है इसको आप लोग समझिए। आप लोगों ने देखा होगा मैंने एक आर्टिकल डिस्कस किया था जिसमें यह बोला था कि नॉर्थ इंडिया में भी हम लोग नेवल कमांड बनाएंगे, खासकर रेगिस्तान वाले एरिया में, ठीक है, ऐसी बातें वहां पर बोली गई थी। अब आप लोग ये समझिए, आज की डेट में अगर हम लोग बात करें एयरफोर्स के बारे में, सारी चीजें हैं अच्छे से, ठीक है, वही सारी कई सारी चीजें आप लोगों को आर्मी के पास भी देखने को मिलेगी और वही सारी चीजें आप लोगों को नेवी के पास भी देखने को मिलेगी। यानी कि कई सारी चीजें ऐसी हैं जो यहाँ पर एक तरीके से डुप्लीकेशन हो रहा है। कई बार ऐसा भी होता है कि एयरफोर्स के पास में काफी सारी चीजें पड़ी हैं, वो उसको यूज नहीं कर रहे हैं और हमारी आर्मी को उस चीज की जरूरत है, तो हमारी आर्मी क्या कर रही है, वो बाहर की कंट्री से खरीद कर लेकर आ रही है। तो इतना कम से कम हम लोग कर सकते हैं कि भैया घर में पड़ा है सोना तो फिर कहीं को रोना, <laughs> तो जब घर में ही सामान पड़ा हुआ है तो हम लोग क्यों अपनी कंट्री में ही उसको आपस में नहीं ले लेते हैं। तो मान लीजिए एयरफोर्स के पास में कुछ है तो उसको आर्मी को दे दीजिए, या फिर आर्मी के पास में कुछ उसे नेवी को चाहिए तो नेवी को दे दीजिए। ये यूज नहीं कर रहे हैं, इनके घर में खराब पड़ा हुआ है। बिल्कुल ऐसे जैसे घर में आप लोगों के कपड़े बहुत सारे ऐसे पड़े रहते हैं कि पड़े पड़े छोटे हो गए, आप लोगों का साइज बढ़ गया है, वो अब कपड़े आप लोगों को नहीं आ रहे हैं, फिर भी रखे हुए हैं, उनको देने के लिए तैयार ही नहीं है, भैया मेरे फेवरेट कपड़े हैं ये, <laughs> ठीक है। वो अलग बात है कि कई सारे ऐसा भी कमिटमेंट करते हैं कि पहले अपना वेट घटाएंगे तो मुझे कपड़े पहनने हैं, तो वो एक अच्छी बात है, ठीक है। पर लेकिन सबसे बड़ी कंडीशन यहाँ पर यह है कि जो चीजें पड़ी हैं एक तरीके से यूजलेस है, कम से कम किसी के यूज में आ जाए तो कैसा रहेगा, तो वो भी एक काफी जरूरी है। ये काम कौन कर सकता है, ये काम कर सकता है हमारी कंट्री में CDS. तो चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ यहां पर ये काफी अच्छे से इसको इंप्लीमेंट कर सकता है, तो उसको आकर फोकस इसमें देना चाहिए। तो इसका एक अच्छा यूटिलाइजेशन आप लोग बोल सकते हैं यहां पर चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ का। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट फैक्ट है अभी उसको हम लोग यहां पर समझेंगे। ये बात करिए यहाँ पर, देखिए सबसे बड़ी बात है हमारी कंट्री में जो अब तक सबसे ज्यादा मटेरियल माल वगैरह सप्लाई करते हैं डिफेंस को, वो करते हैं ordnance factory board. Ordnance factory board हमारी कंट्री में ये काम कर रहा है काफी लंबे समय से। कोई भी काम होता है तो यहाँ पर इसके द्वारा किया जाता है, डिकेड से यहाँ पर ये काम इसी के द्वारा किया जाता है। इंडिजिनस जो चीजें सप्लाई की जाती हैं जैसे यूनिफॉर्म हो गया, बूट्स वगैरह हो गया, हालांकि अब तक तो बाहर से खरीद रहे थे, पर अब सारा काम यहाँ पर कौन कर रहा है, ये ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड कर रहा है। कोई स्पेयर पार्ट, एम्यूनिशन या फिर जो भी ऑक्सिलरीज हो, ये सारी चीजें, ये सारी चीजें कौन प्रोवाइड कर रहा है, ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड। अब यहां पर पहले लंबे समय से यहां पर ये चीजें चली आ रही है, तो क्वालिटी में भी हम लोग कई बार यहां पर देखते हैं कि अप टू द मार्क चीजें नहीं होती हैं। तो अब जो है थोड़ा सा हम लोगों को क्वालिटी के ऊपर फोकस देकर चलना चाहिए, आत्मनिर्भर बनना है, पर लेकिन इस ये भी नहीं है कि हम लोग क्वालिटी को यहां पर सेक्रीफाइस कर दें। ये बात यहां पर काफी इंपॉर्टेंट है, यानी कि ये है कि हम लोग अपनी कंट्री के जो लोकल सप्लायर है उनसे सामान खरीदेंगे, पर लेकिन ऐसा नहीं है कि वो लो क्वालिटी का प्रोवाइड कर रहे हैं और फिर भी हम लोग उनसे सामान खरीद रहे हैं। तो कम से कम हम लोग अपनी डिफेंस के साथ में ऐसा नहीं कर सकते, ठीक है। यहां पर पता चला पाकिस्तान रशिया से खरीद के लेकर अच्छी अच्छी गन और हम लोग अपने लोकल सप्लायर से खरीद रहे हैं, वैसे वो ढंग से काम ही नहीं कर रहे हैं, टाइम पर रुक गए, तो भैया यहाँ तो कई सारे लोगों की जान चली जाएगी। और इस तरीके से जान किसी की इतनी, एक तरीके से आप लोग नहीं बोल सकते कि जान किसी की इतनी सस्ती है कि इस तरीके से यहाँ पर आप लोग जान गंवा दे लोगों की। तो यही बात यहाँ पर बोली जा रही है कि सरकार ने स्पष्ट रूप से बोल दिया कि आत्मनिर्भर बनना है, पर लेकिन उसकी चरम सीमा तक नहीं ले जाना है कि पता चला हम लोग क्वालिटी के उसमें भी सेक्रीफाइस कर रहे हैं। तो ये चीजें आप लोगों को समझनी पड़ेगी। इंडिजिनस रिसर्च स्टडी आप लोग कीजिए, जो भी प्रॉब्लम है उनको एक तरीके से दूर कीजिए, और कटिंग एज टेक्नोलॉजी जो कि लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है यहाँ पर, वो सारी चीजें आप लोगों के पास में होनी चाहिए, तभी आकर आप लोग डिफेंस जो वनरेबिलिटी है उनको कम कर पाएंगे। वरना पता चला इंडिजिनस के चक्कर में हम लोग पता नहीं क्या क्या बहुत ही एक तरीके से लो क्वालिटी के एक प्रोडक्ट लेकर खरीद कर बैठ गए, तो फिर प्रॉब्लम काफी ज्यादा यहां पर देखने को मिल जाएगी। तो हमारे जो डिफेंस प्लानर है उनको एक रियलिस्टिक स्पेस, एक रियलिस्टिक जो स्पेसिफिकेशन प्रॉपर प्लान बनाना यहां पर चाहिए, उसके हिसाब से यहां पर अपनी स्ट्रेटजी को लेकर चलना चाहिए, तभी चीजें आगे बढ़ पाएंगी। आखिर ऐसा क्यों बोला गया? ऐसा इसलिए बोला गया, देखिए अगर हमारी कंट्री में एक प्रॉपर प्लान रहेगा कि हाँ ऐसा ऐसा हम लोगों को कर रहे हैं, तो प्लान से क्या फायदा रहेगा? प्लान से ऐसा फायदा रहेगा, मान लीजिए हमारी कंट्री में आज के डेट में बोला जाए कि आगे आने वाले दस साल में हम लोग लोकल मैन्युफैक्चर से दस लाख करोड़ रुपए का हम लोग सामान खरीदेंगे, ये हमारी कंट्री में बोल दिया गया गवर्नमेंट के द्वारा। तो लोकल मैन्युफैक्चर जो है वो टेंडर लेने के लिए उनकी दौड़ लगेगी, वो अपनी क्वालिटी दिखाने की उनकी दौड़ लगेगी, रिसर्च एंड डेवलपमेंट में खर्चा करेंगे, तो वो सोचेंगे क्यों ना हम ही इस टेंडर को ले लें। तो इस तरीके से काफी इंपॉर्टेंट है। तो हम लोग को अगर वेपन यहां पर अगर चाहिए, हम लोग को एम्यूनिशन वगैरह चाहिए, तो हम लोग को इस तरीके से प्लान बनाकर चलना पड़ेगा, पहली बात। दूसरी इंपॉर्टेंट फैक्ट क्या बोला गया यहां पर, दूसरा इंपॉर्टेंट फैक्ट यहां पर यह बोला गया है कि देखिए अगर आज के डेट में आप, आप लोग बात करते हैं प्लान के साथ साथ में, मान लीजिए बाहर से हम लोग कोई काम कर रहे हैं, ठीक है, तो ऐसा तो हो नहीं सकता कल को हमने फ्रांस से कुछ फ्रांस से हम लोग कुछ सामान खरीद कर लेकर आए हैं और लड़ाई चल रही है, तो लड़ाई में हम लोग को उसमें कुछ प्रॉब्लम आ गई, फ्रांस ही उनको सुधरवाने के लिए लेकर जाएंगे। तो ये चीजें हमारी ही कंट्री में होनी चाहिए, रिपेयर कैसे करना है, मेंटेनेंस कैसे करना है, जो भी यहाँ पर ये सारी फैसिलिटीज हैं ये हमारी कंट्री में होना चाहिए, अपग्रेडेशन और नेक्स्ट लेवल पर, ताकि उस टाइम पर हम लोग किसी कंट्री के ऊपर डिपेंडेंट रहे। फ्रांस ने सप्लाई करना मना कर दिया, कोई और प्रॉब्लम आ गई तो हम लोग कहां पर घूमेंगे। तो ये जरूरी है कि हम लोग अपनी ही कंट्री के ऊपर कम से कम इस लेवल पर तो डिपेंडेंट रहे कि हाँ कम से कम अपनी ही कंट्री में सामान लेकर आ रहे हैं तो उसका और सारी फैसिलिटी अपनी ही कंट्री में हो, फिर से हम लोग को फ्रांस के पास में न जाना पड़े। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है। और ये एक, एक बात आप लोगों को बता दूं जो आप लोग माइंड में ला सकते हैं यहां पर इस टाइम पर, ऐसा नहीं है ये हम लोग डिफेंस के बारे में ही इंप्लीमेंट कर सकते हैं, दूसरे एरिया में भी हम लोग इंप्लीमेंट कर सकते हैं। अगर दूसरे प्रोडक्ट हम लोग खरीद रहे हैं तो उसमें भी हम लोग अपनी कंट्री में कम से कम ये सारी चीजें तो हम लोग को रखनी ही रखनी पड़ेगी, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट था। अब नेक्स्ट जो यहाँ पर सेक्शन है इसका आर्टिकल का, यह है एफडीआई के बारे में। आप लोगों को पता है अभी हमारी कंट्री में जो ऑटोमेटिक रूट से एफडीआई जो है उसको 74% यहाँ पर ओपन कर दिया गया है। डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट की बात की जा रही है, foreign foreign direct investment defence manufacture के अंदर। तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर यह होगा कि ओपन डोर कर दिए गए हैं। अब कई सारी ज्वाइंट वेंचर बनेंगी जिसमें फॉरेन कंपनी और हमारी कंपनी मिलकर काम करेंगी डिफेंस मैन्युफैक्चर के लिए इंडिया में। तो देखिए अब हम लोग को यहाँ पर समझना पड़ेगा, कम से कम अपनी कंट्री में रिसर्च, डिजाइन, मैन्युफैक्चरिंग और सब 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 सिस्टम हम लोग प्रोवाइड करा रहे हैं, ये अपनी डोमेस्टिक इंडस्ट्री के लिए हम लोग को रखना चाहिए। ऐसा नहीं है कि फिर से हम लोग ये इसको ओपन कर रहे हैं बाहर के लिए और सारी चीजें बाहर के ऊपर डिपेंडेंट हम लोग रहे।
अपनी ही कंट्री में डिपेंडेंट हम लोग को रखना पड़ेगा रिसर्च, डिजाइन और मैन्युफैक्चरिंग के लिए, ताकि हम लोग आगे से अपनी कंट्री के ऊपर रिलाई रह सकें। तो जो कंपनी है, हमारी कंपनी है, उनको सब कॉन्ट्रैक्ट तो मिलते हैं सारे जो प्रोमिनेंट जो डिफेंस कंपनी है, तो उनको सब कॉन्ट्रैक्टर हम लोग को देने पड़ेंगे। अपॉर्चुनिटी डायरेक्टली है कि हमारी डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग में हमारी खुद की कंपनी जो है वो पार्टिसिपेट कर सकती है, और अगर अच्छे लेवल पर चीजें आगे बढ़ जाती हैं तो हम लोग आगे चलकर इनको एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं अपने पड़ोसी देशों को। तो ये भी एक काफी इंपॉर्टेंट यहां पर फैक्ट आप लोगों को देखने को मिलेगा। पर लेकिन इसके लिए हम लोग को एक लॉन्ग टर्म प्लान बनाना पड़ेगा। जैसे मैंने अभी लोगों को बताया कि जो हमारी इंडस्ट्री है उनको क्लियर पिक्चर देनी पड़ेगी। जैसे कि मैंने बताया ना कि हम लोग को आगे आने वाले टाइम में 10 लाख करोड़ का सामान खरीदना है, तो अगर उनको पता होगा कि हमारी जो डिफेंस है वो हमारी कंट्री में ही ये सामान खरीदेगी, तो हमारे जो लोकल जो एरिया के जो, जो बेसिकली सप्लाई करने वाले लोग हैं उनके ऊपर फोकस देकर चलेंगे। तो डिफेंस प्रोक्योरमेंट जो पॉलिसी है यहाँ पर, उसमें कहीं ना कहीं गाइडलाइन होनी चाहिए कि कैसे आप लोग स्ट्रेटजी को लेकर चल रहे हो। पार्टनरशिप अगर इंडियन और फॉरन कंपनी की हो रही है तो यहाँ पर इंडिजनाइज, इंडिजनाइजेशन के ऊपर फोकस देना चाहिए कि अपनी ही कंट्री के ऊपर ज्यादा फोकस देना चाहिए। अगर कोई बाहर की कंपनी आ भी रही है काम करने के लिए तो उसको बोलना चाहिए कि भैया लोकल से आप लोगों को बहुत सारे प्रोडक्ट यहां पर खरीदने पड़ेंगे, उसके ऊपर एक अच्छा खासा आप लोग एक कैप अब रख सकते हैं। प्राइवेट को लेवल प्लेइंग फील्ड यहां पर मिलना चाहिए, यहां पर वो भी आप लोगों को देखने को मिलेगा। क्योंकि यहां पर क्या होता है आज के डेट में सारा काम कौन करता है, यहां पर डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन यहां पर यह काम करते हैं। अगर किसी टेक्नोलॉजी को चेक करना है, डेवलप करना है, एडवाइस करना है, इवेल्युएट करना है। अब यहां पर मान लीजिए डिफेंस एक तरीके से गवर्नमेंट की ऑर्गेनाइजेशन हो गई, वो काम कर रही है, एक साइड में प्राइवेट प्लेयर काम कर रहा है, तो डीआरडीओ जो है वो तो अपने प्रोडक्ट को खराब थोड़ी ना बताएगा, वो तो बोलेगा मैं ही अच्छा बनाता हूं, सामने वाला प्राइवेट प्लेयर अच्छा नहीं बना रहा है। तो इसलिए आप लोगों को एक इंडिपेंडेंट ऑफिस यहां पर बनाना पड़ेगा ताकि इसको चेक कर सके, क्योंकि डीआरडीओ यहां पर कभी नहीं बोलेगा कि यहां पर प्राइवेट, एक तरीके से उसकी साख थोड़ी कम होती नजर आएगी, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन ऐसा नहीं चाहती है। तो इसलिए अगर प्राइवेट प्लेयर आ रहे हैं तो आप लोगों को उनको ढंग से चीजें प्रोवाइड करानी पड़ेगी ही पड़ेगी। तो ये आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है। इसी के चलते यहां पर अगर बात करें चीजें आप लोगों को यहां पर जो भी रेजिस्टेंस होगा वो आप लोगों को देखने को मिलेगा गवर्नमेंट एजेंसी से। आग नेक्स्ट जो बात की जा रही है, कहीं पर भी अगर रिफॉर्म आप लोगों को लेकर आना है, धरती पर कोई भी काम आप लोगों को स्टार्ट करना है, तो सबसे पहले तो आप लोगों को पैसा चाहिएगा बेसिक चीजें लाने के लिए, ठीक है। आप लोगों को मेथड चाहिएगा कैसे इंप्लीमेंट करना है, और एक माइंडसेट चाहिएगा। हालांकि उल्टा है यहाँ पर, सबसे पहले आप लोगों को माइंडसेट चाहिएगा, फिर मेथड चाहिएगा, जब ये दोनों चीजें कंप्लीट हो जाएंगी तब आप लोगों को पैसा चाहिएगा। तो एम थ्री जो है यहाँ पर ये काफी इंपॉर्टेंट है, और एम थ्री में जो माइंडसेट है वो सबसे ऊपर है यहाँ पर। रीजन क्या है माइंडसेट होने का, उसको मैं आप लोगों को समझाता हूं। आप लोगों को मान लीजिए आज के डेट में आप लोग मॉर्निंग में उठ नहीं पा रहे हैं, तो आप लोगों का माइंडसेट नहीं है मॉर्निंग में उठने का। अगर आप लोगों को माइंडसेट बनाना है मॉर्निंग में उठने का, तो आप लोगों को अपनी बॉडी को कंफर्टेबल जोन से बाहर लेकर आना पड़ेगा, तभी आप लोग मॉर्निंग में उठ पाएंगे। कंफर्टेबल जोन से अगर बाहर निकालना है आप लोगों को अपनी बॉडी को, तो बॉडी को पुश करना पड़ेगा आप लोगों को, और वो हर एक इंसान पुश करने के लिए तैयार नहीं होता है, क्योंकि माइंड जो होता है रिवोल्ट करता है आप लोगों के साथ में कि ऐसा नहीं होना है। तो इसलिए यहां पर भी यही बात की जा रही है।
जो माइंड सेट है वो मोस्ट क्रिटिकल है यहाँ पर, क्योंकि सबसे ज्यादा माइंड सेट ही यहाँ पर प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। अगर उसको कंट्रोल कर कर डील कर कर आप लोग ले गए तो फिर चीजें हो जाएंगी, वरना माइंड सेट जो है वो क्राइसिस की कंडीशन भी क्रिएट कर देता है कई बार कि वो आप लोगों की बात मानता ही नहीं है। जैसे आप लोग क्या सोचते हैं, आप लोग बोलते हैं आज पढ़ेंगे कल पढ़ेंगे, माइंड आप लोगों को बोलता है छोड़ो यार क्या टेंशन कर रहे हो, इंजॉय करो लाइफ को, तो वो क्राइसिस आप लोगों को माइंड में देखने को मिलता है। तो सबसे पहले हम लोग को माइंड सेट करना है, फिर मेथड लेकर आना है और फिर मनी यहाँ पर होनी चाहिए। तो ये चीजें अगर आप लोग लेकर चलोगे तो सारी चीजों में आप लोग सोल्यूशन आसानी से निकाल पाओगे। तो ये है कंप्लीट आर्टिकल जो मुझे आप लोगों के सामने डिस्कस करना था। I hope कि आप लोगों ने इसको अच्छे से एंजॉय किया होगा और सारी बातें जो आप लोगों के माइंड में बिल्कुल क्लियर हो गई होंगी। जैसे स्टार्टिंग में SIPRI के बारे में जाना, ये सारी रिपोर्ट जो हम लोगों ने देखी डिटेल में, ये सारी आप लोगों के माइंड में क्लियर होनी चाहिए, क्योंकि इनसे डायरेक्ट क्वेश्चन आप लोगों के लिए बन जाता है। और फिर ये एक एक चीज हम लोगों ने समझी। तो यहाँ पर बहुत सारी चीजें मैंने एक्स्ट्रा इंक्लूड की है, ऐसा नहीं है कि बस आर्टिकल में जो था वही आप लोगों को बताया, यहाँ पर सारी चीजें आप लोगों के सामने इंक्लूडेड है। अब सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट क्या है, अगर कल को यहाँ पर हम लोग अपनी ही कंट्री के ऊपर डिपेंडेंट हो जाते हैं तो सबसे बड़ी बात जो यहाँ पर देखने को मिलेगी वो ये होगी कि हम लोग अपनी पड़ोसी कंट्री जैसे बांग्लादेश हो गया, भूटान हो गया या फिर नेपाल हो गया, हालांकि नेपाल तो गुस्से में चल रहा है आज की डेट में, चलिए मना लेंगे उसको, ठीक है, श्रीलंका हो गया, खासकर अफगानिस्तान हो गया, तो इनको हम लोग सप्लाई कर सकते हैं मटेरियल जो अपनी कंट्री में हम लोग मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, तो इनके ऊपर भी हमारी डिपेंडेंसी बढ़ेगी और अपने हिसाब से हम लोग थोड़ा काम उनसे करवा पाएंगे। तो ये सारी चीजें कहीं ना कहीं बिल्कुल ऐसी है जैसे आप लोग बोलते हैं ना कि हमारी कंट्री में जब जब एक तरीके से ग्रीन रिवोल्यूशन लाया गया तो हम खुद के ही लिए खाने के लिए हमारी कंट्री में गेहूं नहीं था और आज के डेट में हम लोग सप्लाई भी कर सकते हैं, तो वो चीजें हमको यहाँ पर भी इंप्लीमेंट करनी पड़ेगी, ठीक है। तो ये था कंप्लीट आर्टिकल। अगर पसंद आया तो ही लाइक कीजिएगा, पसंद नहीं आया तो डिसलाइक कीजिएगा। डिसलाइक करके कमेंट बॉक्स में जरूर बताना डिसलाइक क्यों किया है, ताकि आने वाले टाइम में चीजों को इंप्रूव किया जा सके। और यहां पर आप लोग मेरे साथ में कनेक्ट हो सकते हैं, जो कि टेलीग्राम पर नीचे आप लोगों को लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो यहां से जाकर सारी पीडीएफ आप लोगों को एक जगह इकट्ठे मिल जाती है। ये लेक्चर की पीडीएफ भी आप लोगों को वहां पर मिल जाएगी। और ट्विटर पर मैंने एक वीडियो शेयर की थी, उसका लिंक मैंने टेलीग्राम पर भी शेयर किया गया, वहां पर एक्सरसाइज दिखाई गई है। ऐसा नहीं है कि आप लोगों को जिम में जाकर ही एक्सरसाइज करनी है, आप लोग कहीं पर भी एक्सरसाइज कर सकते हैं, बस आप लोगों को थोड़ा सा मेथड पता होना चाहिए। तो वहां पर एक छोटी सी बच्ची ने क्या किया है, अपनी जो रूफ होती है, छत होती है, उसके ऊपर उसने डिजाइन बना लिया है और बहुत ऐसी ऐसी एक्सरसाइज है उसमें कि अगर उसको एक प्रोसीजर को फॉलो कर कर आप लोग चलोगे बिना किसी इक्विपमेंट के, तो आप लोगों की इतनी अच्छी एक्सरसाइज हो जाएगी कि आप लोग ये कहोगे कि जिम की कोई जरूरत ही नहीं है। तो देखिएगा उस वीडियो को टेलीग्राम पर भी मैंने शेयर की थी वो, तो यहां से आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। तो मिलता हूं नेक्स्ट लेक्चर में। तो, तो आप लोगों से इसी तरीके से रिवीजन करते रहिए। जो भी क्वेश्चन मैंने आप लोगों को लिखने के लिए देता हूं सैटरडे में, जो एस्से आप लोगों को रहता है समर सैटरडे में, उस एस्से को आप लोग जरूर लिखा कीजिए। दो दिन रहते हैं संडे सैटरडे, वो आप लोगों का जरूर कंप्लीट होना चाहिए, ओके। तो आइए आज के लिए यहीं पर समाप्त करते हैं अपने लेक्चर को। तो बड़ों को नमस्ते, छोटों को प्यार, छोटी सी लाइफ एंजॉय करो यार। मिलता हूं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए जय हिंद।